पकड़ लो हाथ बनवारी, नहीं तो डूब जाएंगे। सबसे बड़ी जो चीज़ मैंने फ़ील करी है वो तो इंसान को किसी भी तरह की टेंशन रहती ही नहीं है। जितनी मर्ज़ी बड़ी टेंशन आ जाए ना लाइफ में, ये एकदम से ख़त्म कर देते हैं। मंदिर सारा उलट पुलट हुआ हुआ था, पानी गिरा हुआ था, जो भोग रखा था वो गिरा था, सारा उन्होंने मंदिर तहस नहस किया हुआ था। मैं घर पे इनको जब तैयार करती हूँ ना, मेरे डेढ़ दो घंटा आराम से जाता है, पर जब मैं वृंदावन आ जाती हूँ ना, चाहे राधा रानी का श्रंगार कर दूँ, पाँच मिनट के अंदर ये चुपचाप तैयार हो जाते हैं।
राधे राधे, मैं हूँ सौरभ। ब्रजभूमि में देश से ही नहीं बल्कि विदेश से भी भक्त आते हैं। जो एक बार इस धरती पर आ जाता है वो वृंदावन का ही होकर रह जाता है। एक हमारे साथ भक्त हैं, आइए इनसे बात करते हैं। राधे राधे, क्या नाम है आपका?
राधे राधे। शिप्रा,
शिप्रा जी, कहाँ की रहने वाली हैं आप?
मैं पंजाब अमृतसर की।
अमृतसर से वृंदावन का सफ़र कैसे शुरू हुआ आपका?
मुझे बचपन से ही कृष्ण भगवान के साथ बहुत लगन थी। मेरे नानी जी आते थे यहाँ पे वृंदावन, तो मैं उनको बोलती थी मुझे भी ले जाओ साथ में, मुझे भी ले जाओ, पर वो कभी नहीं लेके ही नहीं आए। तो एक बार पापा यहाँ पे दिल्ली आए, पापा की ड्यूटी थी यहाँ पे, तो तब हम वृंदावन आए। मैंने अपनी चाची को कहा कि चलो दो दिन का हमारे पास टाइम है, हम चलते हैं। तो तब मैं आई थी, तीन साल हो गए हैं उसको, बस तब से लगातार आ रही हूँ मैं। दो तीन महीने के बाद वृंदावन आ ही जाती हूँ।
अमृतसर में आप क्या करती हैं? अगर बात करें आपकी फैमिली की, पिताजी आपके क्या करते हैं?
मेरे पिताजी DSP हैं पुलिस में, और माताजी मेरे घर पे ही काम करते हैं। मैं भी मास्टर्स अपनी कर चुकी हूँ। मैं यूट्यूब चैनल में ब्लॉगिंग करती हूँ।
ब्लॉगिंग चैनल का आप किस चीज़ का आपका चैनल है?
मेरा डेली रूटीन का कुछ इनकी चीज़ें दिखा देती हूँ मैं, कुछ अपना दिखा लेती हूँ। वृंदावन आती हूँ तो ज़्यादा वीडियोज़ मेरी वृंदावन की ही हैं।
तो जो आपके पास ठाकुर जी हैं, इनका क्या नाम है? आप उनको क्या मानती हैं?
इनका नाम बर्फ़ी है और मैं इनको बेटा मानती हूँ अपना, शुरू से ही।
आपके पास ये कहाँ से आए और आपने इनका नाम बर्फ़ी क्यों रखा?
हम सोच रहे थे नाम, मैं दुर्गियाना मंदिर है अमृतसर में, मैं वहाँ से ये मेरे घर आए हैं। वहाँ गई तो बहुत ही प्यारे लग रहे थे और ऐसा लग रहा था कि हाँ मुझे ले चलो साथ में, तो ले आई हम उनको साथ में। और नाम डिसाइड करना पड़ा, जब कह रहे थे, सबने कहा कि नाम रखना होता है, मुझे तो इतना भी नहीं पता था कि नाम रखते हैं, तो रखा। तो मैं सोच रही थी क्या नाम रखूँ अच्छा सा, तो बर्फ़ी दिमाग में आया, जबकि मुझे बर्फ़ी बिल्कुल पसंद भी नहीं है, मैं खाती भी नहीं हूँ, पर दिमाग में यही नाम आया तो मैंने यही रखा।
तो आप इनका बेटे के रूप में इन्हें मानती हैं।
हाँ जी।
तो सेवा का अगर बात करें तो कैसे, क्या शेड्यूल होता है इनकी, कैसे सेवा करती हैं आप इनकी?
मैं सुबह जैसे सात बजे उठ जाती हूँ, तो लेट हो जाती हूँ कभी सोने में, तो सात बजे मैं उठती हूँ। उसके बाद उठ के इनको उठाओ, पहले नहा के फिर मैं इनको उठाती हूँ, जैसे हमारी रूटीन है ना, एक बच्चे की रूटीन होती है, सेम वैसी ही रूटीन है। खाना खिलाती हूँ उनको, भोग लगाती हूँ, टाइम टाइम पे पानी पिलाती हूँ, चार टाइम मैं दिन में इनको खाना खिलाती हूँ, बीच में फ्रूट खिला देती हूँ, कुछ मीठा बनाओ तो वो खिलाती हूँ, रात को इनको फिर दूध पिला के फिर मैं सुला देती हूँ।
जब से आपके जीवन में आए, आपकी लाइफ में आए, तो क्या बदला आपकी लाइफ में?
हाँ जी, बहुत ही ज़्यादा बदलाव आए हैं, बहुत ज़्यादा। मेरी लाइफ इतनी ज़्यादा उथल पुथल हो रही थी अभी एक साल पहले, बहुत ज़्यादा हुई है, पर इन्होंने मुझे डोलने ही नहीं दिया। बहुत कुछ ऐसा भी हुआ है जो मैं शायद नहीं भी बर्दाश्त कर सकती थी, पर कुछ मुझे फील नहीं हुआ, थोड़ी देर के लिए हुआ। उसके बाद जब से मैंने इनको बोला कि जो आप कर रहे हो वो ही मेरे लिए अच्छा है, सब कुछ अच्छा कर रहे हो आप, बस अब मुझे किसी चीज़ की कोई टेंशन नहीं है, किसी चीज़ की नहीं। पहले मैं अपने घर वालों की भी बहुत टेंशन लेती थी, मम्मा बीमार हो जाते थे, पापा बीमार होते थे, अब किसी चीज़ की नहीं। अब पता है सब कुछ यही करेंगे, ठीक ही करेंगे।
तो अब क्या शैतानियाँ करते हैं आपके जब से रहते हैं?
बहुत बहुत ज़्यादा करते हैं। एक बार ऐसा है कि हम जैसे कहीं गए थे तो हमारा रात को रहने का कोई प्लान नहीं था, हमारा था कि वापस आ जाएंगे, पर बाई चांस रात को रहना पड़ा। तो जब हम वापस आए तो ये घर पे ही थे, मंदिर सारा उलट पुलट हुआ हुआ था, पानी गिरा हुआ था, जो भोग रखा था वो गिरा था, सारा उन्होंने मंदिर तहस नहस किया हुआ था। तो तब से तो मेरे को था कि अब मैंने थोड़ी देर के लिए अगर डाउटफुल हूँ मैं कि मैं नहीं आ पाऊँगी वापस, तो मैं इनको साथ लेके ही जाती हूँ।
जब भी आप इन्हें साथ ले जाती हैं तो बाहर कुछ लोग कहते हैं कि कहाँ लेके घूम रही हैं इन्हें, क्या है?
हाँ जी। हम्म बहुत लोग बोलते हैं, बुरा भी बोलते हैं, अच्छा भी बोलते हैं, पर उनको नहीं पता ना मैं क्या सोचती हूँ। वो कहते हैं इसको लेके नहीं जाना साथ में, लोग बुरे हाथ लगाएंगे, गंदे हाथ लगाएंगे, किसी का साया अच्छा नहीं है, ये वो। कल मैं बांके बिहारी गई थी तो मुझे वहाँ के गोस्वामी जी ने कहा कि नहीं लेके जाया करो, तो पर नहीं, जो मर्ज़ी कोई कहे मैं साथ में ही जाऊँगी इनके, जहाँ भी जाऊँगी।
पंजाब में जब आप जाती हैं कहाँ कहाँ ले जाती हैं इनको?
हाँ जी। पंजाब में अगर मैं मंदिर जाती हूँ तो ही लेके जाती हूँ, और किसी जगह पे मैं लेके नहीं जाती, क्योंकि घर पे कोई ना कोई होता ही है। तो मंदिर अगर मैंने जाना है, वहाँ पे दुर्गियाना मंदिर है ठाकुर जी का, बहुत फेमस है, तो वहाँ अगर मैं जाती हूँ तो वहाँ पे मैं इनको साथ में ही लेके जाती हूँ।
इनको रखना क्यों ज़रूरी है? आपने जब से रखा है लोगों से क्या कहेंगी, इनको इसलिए रखना ज़रूरी है?
सबसे बड़ी जो चीज़ मैंने फ़ील करी है वो तो इंसान को किसी भी तरह की टेंशन रहती ही नहीं है। जितनी मर्ज़ी बड़ी टेंशन आ जाए ना लाइफ में, ये एकदम से ख़त्म कर देते हैं, कोई टेंशन नहीं आती इनसे।
आज आपने लड्डू गोपाल को राधा रानी के रूप में बनाया है, ऐसा क्यों?
हाँ जी, क्योंकि जब मैं इनको, ये मेरे घर आए थे ना, तो ये राधा रानी के रूप में ही आए थे, और आज हम बरसाने जा रहे हैं, तो वैसे भी मैंने वो भजन नहीं है, शाम चूड़ी बेचने आया, तो इसीलिए इनको हम राधा रानी के रूप में ही लेके जाएंगे।
जब आप वहाँ पर ले जाएंगी, दर्शन कराएंगी, और जब Vrindavan जब आप इनको लेकर आती हैं, इनके चेहरे पर क्या भाव होता है?
हाँ जी, हाँ जी, बहुत बहुत ज़्यादा खुशी होती है, बहुत ही ज़्यादा। मैं घर पे इनको जब तैयार करती हूँ ना, मेरे डेढ़ दो घंटा आराम से जाता है। कभी एक चीज़ उतार दी, कभी कुछ उतार दिया, कभी कपड़ा उतार दिया, कभी पगड़ी उतार दी। पर जब मैं Vrindavan आ जाती हूँ ना, इनको बस एक जगह बिठाने की देर होती है, पाँच मिनट के अंदर जैसी मर्जी डिफ़िकल्ट मैं पगड़ी बांध दूँ, चाहे राधा रानी का श्रंगार कर दूँ, पाँच मिनट के अंदर ये चुपचाप तैयार हो जाते हैं।
सबसे ज़्यादा कब भावुक हुई इनको लेकर आप?
मैं हुई थी जब मैं पहली बार आई थी ना, तो मैं गोवर्धन parikrama के लिए जा रही थी। हमारे पास टाइम कम था, एक दो घंटे का टाइम था, तो पापा ने कहा कि ऑटो पे जाना, तो मैंने कहा कि नहीं, मैं पैदल जाना चाहती हूँ। तो मैं पैदल जा रही थी, मैंने सब कुछ पापा को पकड़ा दिया था, तो मैं पैदल चल रही थी, मैं और लड्डू गोपाल साथ में थे। तो मेरे को रास्ते में लोग देखने लगे, तो मैं डर गई। तो मैंने कहा कि मेरे साथ चलो, मैं बहुत डर रही हूँ इस टाइम पे, लोग देख रहे हैं, तो आप साथ साथ चलो मेरे। तो उस टाइम पे मेरे पास में एकदम कोई पाँच छः साल का लड़का आया, उसने मेरा हाथ पकड़ लिया और साथ साथ में चलता गया मेरे, कितना देर तक चला। और पीछे से एक लड़की ने उसको आवाज़ लगाई कि बस कर, अब कितना देर तक चलेगा इनके साथ, छोड़ दे हाथ। फिर वो वापस गया। तो जब मैंने देखा, पहले मेरे दिमाग में ही नहीं आया, पर जब मैंने देखा कि ये कौन था, ऐसे कैसे, मैंने जैसे पीछे मुड़ के देखा तो वहाँ पे कोई भी नहीं था।
तो क्या मानती हैं कौन था वो फिर?
बिल्कुल बिल्कुल कृष्ण भगवान थे, और कोई हो ही नहीं सकता। बिल्कुल पीछे से राधा रानी ने उनको रोका और वो ही मेरे साथ चल रहे थे।
आपके उम्र के जो लड़के लड़कियां हैं वो कुछ अलग पार्टी वगैरह करती है, लेकिन आप भक्ति में हैं।
हाँ जी। हम्म हम्म बिल्कुल नहीं।
लगता नहीं है कि मैं भी पार्टी वगैरह करूं?
मुझे जितना आनंद इस भक्ति में आ रहा है, मुझे वहाँ पे आ ही नहीं सकता। ना मैंने कभी कोशिश भी करी है कि मैं उस जगह पे जाऊँ, बिल्कुल नहीं।
अब आगे का क्या प्लान है आपका?
आगे का जो ये करेंगे, जैसा ये चाहेंगे वो ही होगा। मेरे प्लानिंग से कुछ होता ही नहीं है, ना कुछ होगा।
तो इनके बारे में क्या सोचा है आपने आगे?
जहाँ मैं जाऊँगी वहाँ साथ ही जाएंगे, इनको पीछे मैं छोड़ ही नहीं सकती।
अगर कोई भजन आप इन्हें सुनाती हो जो आप हमें सुना सकें यहाँ पर।
<laughs> मेरी आवाज़ इतनी अच्छी नहीं है, पर हाँ जी। पकड़ लो हाथ बनवारी, नहीं तो डूब जाएंगे, हमारा कुछ ना बिगड़ेगा, तुम्हारी लाज जाएगी। पकड़ लो हाथ बनवारी, नहीं तो डूब जाएंगे।
राधे राधे।
राधे राधे भैया।
देखिए, अब तक हमारे साथ रही ये भक्त जो अमृतसर से वृंदावन आई हैं। इनका कहना है जब से इन्होंने लड्डू गोपाल की सेवा करना शुरू किया है इनका जीवन ही बदल गया। आप रोज़ाना इनकी सेवा करती हैं, जब भी वृंदावन आती हैं तो कई चमत्कार इनके इनके लड्डू गोपाल करते हैं। इनका कहना है कि जब तक मैं जीऊँगी तब तक इनकी सेवा करूँगी और इनको जहाँ भी जाऊँगी साथ ले जाऊँगी। राधे राधे।